हेलो एवरीवन, स्वागत है हर Har Ghar foods में। आज हम बना रहे हैं केले से मीठी पूरी, जिसके लिए हमने दो केला लिया है और इसे हम छील कर अच्छा सा पेस्ट जैसा बना लेते हैं। इसे हम पीस सकते हैं, पीस आ, पीस कर भी पेस्ट बना सकते हैं, लेकिन हम इसे पीसेंगे नहीं, ऐसे ही फोंक की मदद से इसे हम पेस्ट बनाएंगे। ये पेस्ट तैयार हो गया है तो अभी हम एक कटोरी आटा लेंगे। आप इसे मैदे में बनाना चाहें तो बना सकते हैं। ये हमने लिया एक बड़ा बर्तन, इसमें लिया एक कटोरी आटा। इसे खस्तादार बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे दो चम्मच घी और इसे अच्छे से मिलाएंगे। हम इसमें चीनी नहीं डाल रहे हैं, बिना चीनी का ही बना रहे हैं। और ये बिना चीनी के थोड़ी कम मीठी होती है, तो आप इसमें लगभग तीन से चार चम्मच चीनी डाल लें। और ये आ, काजू और बादाम है, छोटे-छोटे टुकड़े करके डाला है हमने काट कर। और हम जो केले का पेस्ट बनाए थे उसे डाल देते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं। आटे जैसा इसका डो बना लेना है हमें। तो हम हाथों की मदद से इसे बना रहे हैं। तो आटा हमारा लग चुका है और हमने रखा है तेल गरम होने के लिए और इसे हम बनाते हैं। आप बेल कर बना सकते हैं, लेकिन हम हाथ में थोड़ा सा घी लगा के हाथ की मदद से ही बना रहे हैं। तो ऐसे ही हम बना लें। आप हमारे चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और शेयर करें। तो हमें ऐसे ही हथेली की मदद से बना लेना है और फिर हमें इसे मीडियम आंच पर तलना है। ये देखिए, ये पक रहा है, इसे हम सुनहरा होने तक अच्छे से तलेंगे। गुलगुला जैसा फूल रहा है, बहुत बढ़िया होता है, खस्ता और मीठा मुलायम। इसे अच्छा सुनहरा होने तक सेंक लेंगे। ये हो गया है लगभग, इसे हम निकाल लेते हैं। तो जितना भी आटा है, जितना हमने गूँथ कर रखा था, सबका इसी तरह से तल लेंगे हम। ये देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है।
ये देखिए इतना बन चुका है, सब तैयार है केले की मीठी पूरी या पुआ बोल सकते हैं। तो आप भी बनाइए और खाइए और इन्जॉय करिए। वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। धन्यवाद।